नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Aman Prayas GK GS में। जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 3 जुलाई और 3 जुलाई को दोस्तों आपका SSC CHSL का एग्ज़ाम था, जो कि फर्स्ट का एग्ज़ाम समाप्त हो गया है। फर्स्ट में जीके जीएस के क्वेश्चन से आपके 25 प्रश्न पूछे गए थे। उन 25 में से अधिकतम जितने रियल प्रश्न हो सकते थे वो मुझे मिल गए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम सभी उन प्रश्नों को देखेंगे, साथ में उनसे जो इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखते चलेंगे। और इसका जो पीडीएफ है टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर इसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न से। तो आज का जो पहला जो प्रश्न पूछा गया था कि यक्षगान लोक नृत्य है जो कि भारतीय राज्य डैश से संबंधित है। तो यक्षगान की बात यक्षगान की बात करते हैं तो यक्षगान जो नृत्य है वो दोस्तों आपका कर्नाटक से संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका कर्नाटक हो जाएगा। यक्षगान का शाब्दिक अर्थ होता है यक्ष का गीत। यह कर्नाटक के उडुपी जिले में विकसित हुआ था। इसकी उत्पत्ति 10वीं से लेकर 16वीं शताब्दी के बीच मानी जाती है। यह एक मंदिर कला रूप है जिसमें पौराणिक कहानियों, रामायण, महाभारत, भागवत और अन्य हिंदू महाकाव्यों को दर्शाया गया है। साथ में यह वैष्णव भक्ति आंदोलन से भी काफ़ी प्रभावित है। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप एसएससी Phase 12 और सीपीओ का जो अभी में अभी हाल ही में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है, उनके सभी शिफ्टों में पूछे गए 500 प्रश्नों का साथ में विथ इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स का पीडीएफ लेना चाहते हैं, जो कि मात्र आपको 49 रुपये में मिलने वाला है। तो दो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, दोनों में से एक पर संपर्क कर लीजिएगा। साथ में आपको 10 प्लस जो टॉपिक जो, जो पीडीएफ है आपको फ्री दिया जाएगा। साथ में जो सीएचएसएल का एग्जाम चल रहा है उसका भी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है, तो एक बार चेकआउट कर लिए, संपर्क कर लीजिएगा। बाकी हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गदर पार्टी की स्थापना कब और कहाँ हुआ था। तो गदर पार्टी की बात करते हैं तो बता दें आपको कि इसका जो स्थापना है आपका 1913 में हुआ था, 12 जुलाई की नहीं 15 जुलाई को हुआ था 1913 में आधिकारिक स्थापना। और कहाँ पर हुआ था? अमेरिका में हुआ था। अमेरिका में भी कहाँ, तो स्टूडियो ओरेगन में एक बैठक के बैठक के लिए दिनांकित किया गया था। साथ में गदर पार्टी की बात करते हैं तो गदर पार्टी एक अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक आंदोलन था जिसमें भारत में ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए प्रवासी भारतीय शामिल थे। इसके अलावा गदर पार्टी के संस्थापक में हरदयाल, संत बाबा वसाखा सिंह दादेहर, इसके अलावा बाबा ज्वाला सिंह, संतोख सिंह, इसके अलावा सोहन सिंह भकाना आदि थे। इसके अलावा गदर पार्टी को शुरू में पैसिफिक कोस्ट हिंदुस्तान एसोसिएशन का नाम भी दिया गया था। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। और दोस्तों आपको बताते हैं कि जो लोग भी SSC CGL का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए पीवाईक्यू का एक सीरीज लाया गया है जो कि आज ही से लाया गया है। आज सुबह 8 बजे उसको अपलोड किया जा चुका है, तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी जाकर आप लोग देख सकते हैं, या तो वीडियो के सेक्शन में भी जाइएगा तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। SSC CGL PYQ करके आपका होगा थंबनेल और टाइटल, तो उसको भी आप लोग डेली बेसिस पर ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। अगला है कि नवरोज़ उत्सव किसके साथ जुड़ा हुआ है, किस धर्म के साथ? यह प्रश्न आपका कल भी आया था और आज भी आया है, यानी कि प्रश्न आपका रिपीट भी होना शुरू हो गया है, ठीक है। तो बात करते हैं नवरोज़ उत्सव का, तो जो नवरोज़ उत्सव है वो दोस्तों आपका पारसी का नव वर्ष त्यौहार है, तो इसका राइट आंसर आपका पारसी होगा। पारसी नवरोज़ नव वर्ष जिसे नवरोज़ के रूप में जाना जाता है, ईरानी कैलेंडर की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। इसकी परंपरा लगभग तीन हज़ार वर्ष पहले शुरू हुई थी और दुनिया भर के पारसी समुदाय के द्वारा देखी जाती है। इसके अलावा दिन को फारसी राजा जमशेद जमशेद के बाद जमशेद ए नौरोज को नाम से जाना जाता है, जिन्होंने पारसी कैलेंडर पेश किया था। इसके अलावा बलबन की बात करते हैं तो दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश था, उसका वो शासक हुआ करता था बालबन, जिसे लोहे लोह एवं रक्त की नीति को प्रतिपादित किया था, ठीक है। इसके अलावा बलबन के बारे में बात किया जाता है तो इस इल्तुतमिश के द्वारा चलाया गया चालीसा को समाप्त किया था, ठीक है। और यही पहला व्यक्ति था जिन्हें नेरोज के नाम नेरोज के प्रसिद्ध पारसी महोत्सव की शुरुआत की थी। साथ में एक क्वेश्चन आपका सिजदा पर सिजदा पर्दा से भी आता है, सिजदा और पेबोश से भी आता है, ठीक है। सिजदा पेबोश प्रथा की शुरुआत किसने किया था, तो इसकी भी शुरुआत आपका बलबन नहीं किया था, ठीक है। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है, तो भारत के परिप्रेक्ष्य की बात करते हैं और 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग तो सबसे कम जनसंख्या आपका सिक्किम का है, तो इसका राइट आंसर सिक्किम होगा। और सबसे ज़्यादा जनसंख्या आपका उत्तर प्रदेश का है, इसको भी याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश का जो जनसंख्या है वो ब्राज़ील की जनसंख्या से भी अधिक है। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स है, जैसा कि सबसे अधिक घनत्व वाला राज्य की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका बिहार हो जाता है। सबसे सबसे सॉरी सबसे अधिक घनत्व बिहार है। सबसे कम घनत्व वाला राज्य आपका अरुणाचल प्रदेश है। सर्वाधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश, कम जनसंख्या सिक्किम। सर्वाधिक लिंगानुपात की बात करते हैं तो केरल हो जाएगा। लिंगानुपात कम सबसे बात करते हैं तो हरियाणा होगा। सबसे ज़्यादा साक्षरता दर कहाँ पर है भाई, तो केरल में है। सबसे कम साक्षरता दर आपका कहाँ का है, बिहार का है। कुछ और पॉइंट्स है। जनसंख्या घनत्व किसे कहा जाता है, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा क्योंकि आज साक्षरता का परिभाषा आपसे पूछा गया है। तो जनसंख्या घनत्व की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका एक किलोमीटर स्क्वायर में कितने लोग रहते हैं, ठीक है, उसी को हम लोग जनसंख्या घनत्व कहते हैं। एक किलोमीटर स्क्वायर में लोग कितने लोग रहते हैं उसी को जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश का है, तो यहाँ पर एक किलोमीटर स्क्वायर में सत्रह व्यक्ति ही रहते हैं, ठीक है। और बात करेंगे लिंगानुपात का, तो लिंगानुपात कैसे हम लोग निकालते हैं, तो लिंगानुपात आपका निकाला जाता है एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है, ठीक है। एक हज़ार पुरुष पर महिलाओं की संख्या को ही हम लोग लिंगानुपात करते हैं। तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात आपका केरल का है, तो सबसे ज़्यादा लिंगानुपात केरल का है, तो यहाँ पर आपका एक हज़ार चौरासी लिंगानुपात है।
यानी कि एक हज़ार पुरुष पर यहाँ पर एक हज़ार चौरासी महिला है, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा साक्षरता के मामले में सबसे कम, सबसे ज़्यादा केरल का है, सबसे ज़्यादा बिहार का है। यानी और कल पूछा गया था कि पुरुष और महिला साक्षरता में सर्वाधिक अंतर किस राज्य का है, पुरुष और महिला में सर्वाधिक अंतर किस राज्य का, ये पूछा गया था साक्षरता के में, तो इसका राइट राइट आंसर आपका राजस्थान था, तो इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा पुरुष साक्षरता दर में सबसे टॉप पर राज्य है आपका वो है केरल ही है पुरुष साक्षरता में भी, और सबसे कम आपका है बिहार का है पुरुष साक्षरता में। इसके अलावा सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता दर की बात की जाएगी तो इसमें भी केरल टॉप पर है, और सबसे कम महिला साक्षरता दर की बात की जाएगी तो इसमें आपका राजस्थान निम्न पर है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, तो आपका बता दें आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर आपका कुचिपुड़ी होगा। कुचिपुड़ी आपका राइट आंसर होगा, जिससे कि हम लोग कल भी ऐसा ऐसा बहुत सारे प्रश्न को है जो कि देखे हैं, ठीक है। तो कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है। कुचिपुड़ी की जब हम लोग बात करते हैं तो जो कुचिपुड़ी है वो दोस्तों आपका इस नृत्य का उत्पत्ति आंध्र प्रदेश का एक जिला है कृष्णा, वहाँ पर एक कुचिपुड़ी गांव है, उसी के नाम पर रखा गया है। इसकी परिकल्पना परिकल्पना सत्रहवीं शताब्दी में वैष्णव कवि सिनेंद्र योगी ने किया था। इसकी शुरुआत की बात करते हैं तो भगवान गणेश के आह्वान से होता है, जिसके बाद नृत्य और नृत्य और नाट्य होता है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश के प्रमुख नृत्य की जब हम लोग बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश के नृत्य में आपका कुचिपुड़ी तो है ही, ठीक है। उसके बाद आपका विलासनी नाट्यम है, आंध्र नाट्यम है, भावाकल्पम है, वीरानाट्यम है, दप्पू है, टपेला है, लंबाडी याद रखिएगा, ढिमसा है, कोलट्टम है और बुट्टा बोमलू है। ये अभी आंध्र प्रदेश का प्रमुख नृत्य है। इसके अलावा आपसे आप शास्त्रीय नृत्य पूछा गया था तो भारत में आठ शास्त्रीय नृत्य है अभी वर्तमान में संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा मान्यता प्राप्त है, ठीक है। उन सात में से एक तो आपका कुचिपुड़ी हो गया, दूसरा आपका भरतनाट्यम है। भरतनाट्यम की बात करते हैं तो भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु का है, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा मोहिनीअट्टम और आपका जो कथकली है, मोहिनीअट्टम और कथकली ये दोनों आपका केरल का है, तो इसको भी याद रखिएगा। सतरिया के विषय में कल पूछा गया था, सतरिया कहाँ का लोग शास्त्रीय नृत्य है, तो ये दोस्तों आपका असम का याद रखिएगा। इसके अलावा एक आपसे कथक पूछा जाता है जो कि आपका उत्तर भारत, मुख्यतः उत्तर प्रदेश का आपका एक लोक नृत्य है। इसके अलावा ओडिसी, जैसा कि नाम से आपको लग रहा होगा कहाँ का है भाई, तो उड़ीसा का है, तो इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा एक आपका मणिपुरी है, तो मणिपुरी कहाँ का है, तो ये आपका मणिपुर का है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा भारत का जो संस्कृति मंत्रालय है, ठीक है, उसके द्वारा आपको छऊ को भी जो है, छऊ एक नृत्य है, इसको भी आपका शास्त्रीय नृत्य का दर्जा प्रदान है। तो संस्कृति मंत्रालय के अकॉर्डिंग पूछेगा तो नौ हो जाएगा और संगीत नाटक एकेडमी के अकॉर्डिंग पूछेगा तो आठ होगा। छऊ की बात करते हैं तो छऊ तीन अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से बनाया जाता है, इसका प्रकार है, ठीक है। उन तीन इन उन तीन में से एक आपका है पुरुलिया छऊ, ठीक है। तो पुरुलिया छऊ की बात करते हैं तो जैसा कि नाम से लग रहा होगा कि आपका पश्चिम बंगाल का है, क्योंकि पश्चिम बंगाल में एक जगह का, का नाम है पुरुलिया, ठीक है, तो पुरुलिया छऊ वहाँ मनाया जाता है। एक आपका है सरायकेला छऊ, तो सरायकेला छऊ की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका झारखंड में मनाया जाता है। झारखंड में एक जगह का नाम है सरायकेला, ठीक है। झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं चंपई सोरेन, ठीक है, ये सरायकेला के विधायक है, तो इससे भी आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा एक आपका है मयूरभंज छऊ, तो मयूरभंज की खदानें कहाँ पर पड़ती है, तो आपका उड़ीसा में पड़ता है, तो ये आपका उड़ीसा में किया जाता है मयूरभंज मयूरभंज छऊ के नाम से, ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता की परिभाषा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो साक्षरता से संबंधित आपका परिभाषा पूछा गया था, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों आपका हो जाएगा सात वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्ति जो भी किसी भाषा को पढ़ लिख और समझ सकता है वो आपका साक्षर कहलाएगा। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सात वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्ति जो किसी भी भाषा में पढ़ लिख सकता है, ठीक है, वो साक्षर माना जा, माना जाता है। एक व्यक्ति जो केवल पढ़ सकता है लेकिन सीख नहीं सकता वो साक्षर नहीं है, इस बात को याद रखिएगा। और इसके अलावा उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यावन से पहले की जनगणना में पाँच साल से कम उम्र के बच्चे को आवश्यक रूप से निक्षर माना जाता था, ठीक है, लेकिन इस बार दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के बाद आपको सात वर्ष से अधिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल में कुश्ती में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पूछा गया था। राष्ट्रमंडल खेल की बात करते हैं तो हम इसे कॉमनवेल्थ गेम के नाम से जानते हैं और कुश्ती में पदक जीतने वाली नहीं, स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम महिला थी गीता फोगाट। तो इसका राइट आंसर है गीता फोगाट एक फ्री स्टाइल पहलवान है जिन्होंने 2010 में राष्ट्रमंडल खेलों में कुश्ती में भारत का पहला स्वर्ण पदक है जो कि जीता था। वो ओलंपिक ग्रीष्मकालीन खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान भी है। साथ ही ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कर्णम मल्लेश्वरी थी, जिन्होंने भारोत्तोलन में महिलाओं के 69 केजी वर्ग में आपका 2000 के सिडनी में ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था, ठीक है। तो ओलंपिक में पदक जीतने वाली प्रथम महिला आपका कर्णम मल्लेश्वरी होगा। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाएगा कि ओलंपिक में रजत पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है, तो राइट आंसर आपका पीवी सिंधु होगा। 2016 के रियो ओलंपिक में इन्होंने ये पदक जीता और वो ओलंपिक पदक जीतने वाली सबसे कम उम्र की भी भारतीय महिला बनी थी। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है कि पहली भारतीय महिला कुश्ती में पदक जीतने वाली ओलंपिक में, ठीक है, तो ये तो आपसे कॉमनवेल्थ में पूछा गया था, लेकिन ओलंपिक में पूछा जाएगा तो इसका राइट आंसर आपका साक्षी मलिक होगा। और इसके अलावा आज़ादी के बाद भारत के लिए पहला ओलंपिक पदक किसने जीता है भाई? तो ये तो उन्नीस सौ अड़तालीस लंदन ओलंपिक में पुरुष फील्ड हॉकी टीम ने जीता था, ठीक है, और जहां उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। इसके अलावा जो के डी के डी जाधव है उन्हें आज़ादी के लिए भारत का पहला व्यक्तिगत ओलंपिक पदक जीता है, तो पहला व्यक्तिगत पदक आएगा तो इसका राइट आंसर के डी जाधव होगा। इसके अलावा ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाली पहले भारतीय की बात की जाएगी तो इसका राइट आंसर आपका अभिनव बिंद्रा होगा, ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा भाग चार ए में कितने मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था? तो बात करेंगे उन्नीस सौ छिहत्तर में तो दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा मौलिक जो कर्तव्य है सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया था, ठीक है। तो स्वर्ण सिंह समिति जो थे, स्वर्ण सिंह जी थे जो जिन्होंने आठ ही मौलिक कर्तव्य को जोड़े जोड़े जाने का प्रस्ताव है जो कि दिया था। यह भी प्रश्न आपके एग्जाम में, सीपीयू के एग्जाम में बना था कि स्वर्ण सिंह ने कितने मौलिक कर्तव्य को जोड़े जाने का प्रस्ताव दिया था, तो आठ था, लेकिन इंदिरा गांधी जी जो उस समय के प्रधानमंत्री थीं उन्होंने दस मौलिक कर्तव्य जोड़ा था, जो कि आपके आज के एग्जाम में आया था, ठीक है। तो मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य का कोई भी सूची नहीं था। बयालीसवां संविधान संशोधन छिहत्तर के माध्यम से दस मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। अब भारत में ग्यारह मौलिक कर्तव्य है, तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य एटी सिक्सवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के माध्यम से जोड़ा गया था, ठीक है। ये लिया गया है आपका तत्कालीन यूएसएसआर के संविधान से, ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा। भाग चार ए में है, अनुच्छेद की बात करेंगे तो अनुच्छेद इक्यावन ए में है, तो उसको भी याद रखिएगा। कल हमने विस्तारपूर्वक मौलिक कर्तव्य से संबंधित सारे फैक्ट्सों को है जो कि देखा है, ठीक है, आज भी देख ही लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैडमिंटन कितने सेट का होता है? तो बैडमिंटन में बात करेंगे वो चाहे एकल हो या युगल हो, दोनों में दोनों में आपका तीन तीन सेट का गेम होता है, तो इसका राइट आंसर आपका तीन होगा। हर गेम में सबसे पहले एक ही अंक पर पहुंचने वाला हासिल है जो कि विजेता होता है। अगर कोई खिलाड़ी लगातार दो गेम जीत जाता है तो वो मैच का भी विजेता होता है और तीसरा गेम आपका नहीं खेला जाता है, तो इस बात को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछा गया था स्लैश एंड बर्न कृषि से, ठीक है, अलग अलग राज्यों में जो स्लैश एंड बर्न जो कृषि है अलग अलग नामों से बनाया जाता है, तो उसी में पूछा गया था, ठीक है। चार कोई दिया गया था और राज्य का नाम दिया गया था, तो हम लोग चारों को देख लेते हैं, साथ में कुछ अलग भी देख लेते हैं, चार पांच और हैं उसको भी, ठीक है। तो देखिए जब भी आपका नाम आएगा झूमिंग स्लैश एंड बर्न खेती का, तो झूमिंग जो है वो वो आपका पूर्वोत्तर भारत का असम में मनाया जाता है, इसके बाद मेघालय में, इसके बाद मिजोरम में और नागालैंड में, ठीक है। ये झूमिंग के नाम से जाना जाता है स्लैश एंड बर्न खेती। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है पाम लौ, ठीक है, तो पाम लौ की बात कर रहे हैं तो ये दोस्तों आपका मणिपुर में स्लैश एंड बर्न खेती का नाम है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है दीपा, दीपा की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका छत्तीसगढ़ जो बस्तर है, ठीक है, छत्तीसगढ़ का ही है, याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ बस्तर जिला और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के नाम मनाया जाता है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है बेवर और दहिया के विषय में, तो बेवर और दहिया जो है वो दोस्तों आपका एमपी यानी कि मध्य प्रदेश में किया जाता है। पोंडू या पिंडा की बात करते हैं तो पोंडू या पिंडा ये दोस्तों आपका आंध्र प्रदेश में श्लेषण वन खेती का नाम है। इसके अलावा ब्रिंगा, ब्रिंगा की बात करते हैं जो कि आपके ऑप्शन में दिया गया था, जो कि दोस्तों आपका उड़ीसा में श्लेषण वन खेती का नाम है ब्रिंगा, साथ में पामादाबी भी नाम है, कुमार भी नाम है, इन्हीं का है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है कुमार श्लेषण वन खेती के बारे में, तो कुमार आपका पश्चिमी घाट में किया जाता है। इसके अलावा इसके अलावा वाल्ट्रे की बात करते हैं तो वाल्ट्रे जो है वो दोस्तों आपका दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में नाम है श्लेषण वन खेती का। इसके अलावा एक आपका है कुरवा, कुरवा की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका झारखंड का है, जो कि आपके एग्जाम में पूछा ही गया था। और एक आपका है खी, खी की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका हिमालय बेल्ट में आपका नाम है श्लेषण वन खेती का। आपके ऑप्शन में पेंडा दिया गया था जो कि आपका आंध्र प्रदेश का है, ठीक है, तो पेंडा को आंध्र प्रदेश में कीजिएगा। एक आपका वेवर दिया गया था तो बेवर दहिया दोस्तों आपका मध्य प्रदेश का है। एक आपका कुरवा दिया गया था तो कुरवा आपका झारखंड का है, इसको भी याद रखिएगा। और एक आपका ब्रिंगा दिया गया था तो ब्रिंगा की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका उड़ीसा का है, ठीक है, तो इसको अपना अपना मिलान है जो कि आप लोग कर लीजिएगा, जो कि अच्छा रहेगा, ठीक है। और बैडमिंटन वाला यही पूछा गया था कि हर गेम में कितना पॉइंट होता है, तो इक्कीस पॉइंट होता है भाई, तो इसको भी याद रखिएगा। एक आपका फाइव ईयर प्लान से स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था, पूरा स्टेटमेंट तो नहीं मिला है, तो जैसे ही मिलेंगे हम लोग उसको बता देंगे आपको। बाकी एक आपका उत्तरी मैदान का भाग जो पुराने जलोढ़ से बना होता है, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी से भी प्रश्न पूछा गया है तो वो भी नहीं मिला है, तो आप लोग बताइएगा क्या क्या पूछा गया था, ठीक है। और आपको बता दें कि नाबार्ड से भी संबंधित कोई प्रश्न पूछा गया था, ठीक है, उसको भी वो भी क्लियर नहीं मिल पाया है। और पूछा गया था कि जम्मू कश्मीर में कौन सा लोक गीत है जो कि विवाह समारोह में गाया जाता है, ठीक है, तो इसको आप लोग सर्च करके बताइएगा, ये जिन लोगों को मालूम होगा कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा पूछा गया था कि भारत सरकार ने कौन सी बेरोजगारी योजना को जुलाई 2022 से जुलाई 2024 तक, सॉरी जून 2024 तक दो साल के लिए बढ़ा दिया है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन एक पूछा गया था भाई। इसके अलावा आपका पूछा गया था right to health care act 2022 कौन सा राज्य ने शुरू किया है, तो ये आपका शायद राजस्थान है, तो इसका राइट आंसर आपका राजस्थान हो जाएगा, तो इसको भी आप लोग देखिएगा। एक आपका था सटी और सेटी ओरी, ठीक है, सेटी ओरी जो आपका ये है, इसको बोला जाता है आपका ये पन, ये आपका है सेटियोरी यानी कि उत्प्रेषण, ये दोस्तों आपका रीट है, ठीक है। पांच प्रकार के रीट में एक प्रकार का रीट है आपका सेटियोरी, ठीक है। ये आपका अनुच्छेद बत्तीस के साथ संवैधानिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत आता है, तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। पांच प्रकार का रीट होता है जिसमें से एक आपका सटियोरी है, दूसरा आपका बंदी प्रत्यक्षकरण है, तीसरा आपका परमादेश है, चौथा आपका निषेध है और पांचवा आपका को वारंटो है, ठीक है। ये पांच प्रकार का रीट जारी होता है अनुच्छेद बत्तीस के तहत आपका सुप्रीम कोर्ट जारी करता है, लेकिन अनुच्छेद 226 आएगा तो उसके तहत आपका हाई कोर्ट जारी करता है, ठीक है। तो अनुच्छेद 32 के तहत, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी आपसे पूछा गया था, ठीक है। और बहुत सारे प्रश्न तो क्लियर नहीं हो पाए हैं अभी, तो जैसे ही हमें क्लियर होंगे फ्रेंड्स वो हम आपको पीडीएफ में दे देंगे। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे तो मिल ही जाएगा, ठीक है। तो जैसा कि कल का परसों का मिल चुका है, तो आप लोग जाकर वहाँ से डेली बेसिस पर पीडीएफ को लेते रहिएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया है, और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और SSC CGL CHSL phase two CPO का पीडीएफ अगर लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा। मात्र फोर्टी नाइन रुपये में आपको सीएचएसएल का भी दिया जाएगा, ठीक है। पहले सीएचएसएल का नहीं दिया जा रहा था, तो आप लोग बहुत सारे कमेंट कर रहे थे कि सीएचएसएल का भी दे दिया जाए, तो ठीक है दे देंगे। और व्हाट्सएप नंबर पे कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, ठीक है।